बच्चे का जो पॉटी का रास्ता है उसमें थोड़ा सा इंसर्ट कर दीजिए अंदर साइड को। हेलो फैमिली, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। लेकिन एक चीज़ से परेशान होंगे कि बच्चे ने काफ़ी दिन हो गए हैं पॉटी नहीं की है। दो दिन हो गए हैं, तीन दिन हो गए हैं, चार दिन हो गए हैं, पाँच दिन हो गए हैं, छः दिन हो गए हैं, सात दिन भी होने वाले हैं और बच्चे ने पॉटी नहीं की है। बहुत ज़्यादा टेंशन में आ चुके हैं कि बच्चा पॉटी क्यों नहीं कर रहा है। तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ इसी टेंशन को ख़त्म करने के लिए मैं लेकर आई हूँ। आपको बताऊंगी कि बच्चे का कितने दिन तक पॉटी करना नॉर्मल है, कितने दिन बच्चा पॉटी ना करे तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, और कौन-कौन से ऐसे टिप्स अपनाने चाहिए जिससे कि आपका बच्चा पॉटी जल्दी कर ले। ठीक है, तो कुल मिला के वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए। आप सबके कमेंट्स आ रहे थे इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है, मतलब रिक्वेस्टेड टॉपिक है ये आज का। तो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा चैनल को। इसी तरीके के हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए आप नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि टाइम टू टाइम आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप सारे वीडियो देख पाएँ। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि फ्रेंड, जब आपकी डिलीवरी होती है तो स्टार्टिंग में बेबी काली पॉटी करता है, थोड़े थोड़े टाइम के गैप पे करता है। एक हफ्ते बाद ही बच्चा क्या करता है कि पीली पीली पॉटी करने लगता है, थोड़ी पतली सी। जब बच्चा ज़्यादा पॉटी करता है ना तो आपने देखा होगा उस टाइम बच्चे का वजन कम रहता है। लेकिन जैसे ही बच्चे का वजन बढ़ना स्टार्ट होता है, बच्चा अच्छे से ब्रेस्ट फीड करना स्टार्ट करता है, फिर आपने देखा होगा कि बच्चा फिर गैप से पॉटी करने लगता है। हो सकता है दिन में एक बार करे, हो सकता है दो दिन में एक बार करे, हो सकता है तीन दिन में भी एक बार करे, ऐसी प्रॉब्लम आने लगती है। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि बच्चे का कितने दिन तक पॉटी ना करना नॉर्मल होता है। तो फ्रेंड्स, बच्चे का नॉर्मली एक हफ्ते तक पॉटी ना करना नॉर्मल माना जाता है। अगर आपका बच्चा सात दिन तक पॉटी नहीं कर रहा है तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, हो सकता है बच्चा आठवें दिन पॉटी कर ले। लेकिन अगर बच्चे ने आठवें दिन भी पॉटी नहीं की है तो फिर ये दिक्कत वाली बात हो सकती है, ऐसे में आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। अब भाई आठवें दिन का वेट ही क्यों करूँ, कुछ ऐसे टिप्स अपना लो जिससे कि बच्चा पहले ही पॉटी कर ले, बच्चे का पेट साफ हो जाए। क्योंकि जब बच्चे का पेट साफ नहीं होता है ना तो बच्चा अंदर से बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है, बच्चे का दिमाग एकदम से चढ़ा हुआ रहता है, सोता नहीं है ठीक से, थोड़ा सा सोता है फिर उठ जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान कर देता है। हमारे लेके चलो, हम हैं जैसे कि बड़े हैं, अगर हमारा पेट साफ नहीं होता है तो हमारा मन भी चिड़चिड़ा हो जाता है। तो आप बच्चे की फीलिंग भी समझिए ना, बच्चा भी ऐसे ही होता है। तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि ठीक है दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, लेकिन अब बच्चे को पॉटी कर लेनी चाहिए जिससे कि बच्चे का दिमाग <laughs> ज़्यादा गड़बड़ ना हो। तो उसके लिए आपको कुछ टिप्स अपनाने हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है, जैसे कि आपका बच्चा ब्रेस्ट फीड करता है तो आपको अपनी डाइट में ऐसी चीज़ें बिल्कुल बंद कर देनी है जिससे कि कब्ज़ की दिक्कत होती है। जैसे कि आपको आलू बंद कर देने हैं अपनी डाइट में एंड चावल बंद कर देने हैं। आलू चावल खाने से क्या होता है कि बहुत ज़्यादा कब्ज़ की दिक्कत होती है।
इसीलिए आप आलू चावल का सेवन अभी कुछ टाइम के लिए बंद कर दीजिए जब तक बच्चे का पेट साफ नहीं होता। और पानी की मात्रा बढ़ा दीजिए, काफ़ी पानी आप पीजिए, सात से आठ ग्लास पानी दिन का जरूर पीजिए। और कोशिश कीजिए फिर बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा आप ब्रेस्ट फीड कराएं, बार बार ब्रेस्ट फीड कराएं, जिससे कि बच्चे के शरीर में पानी की कमी पूरी होगी और शायद बच्चा पॉटी कर ले। अब उसके बाद जैसे कि बच्चा तीन महीने तक का हो चुका है तो आप बच्चे को टमी टाइम देना स्टार्ट कर दीजिए। जैसे कि आपने बच्चे को दूध पिला दिया, तो दूध पिलाने के आधा घंटे बाद आप बच्चे को टमी टाइम दीजिए। टमी टाइम देने से क्या होता है कि बच्चे को गैस नहीं बनती है, पेट में कब्ज की दिक्कत नहीं होती है, बच्चे का डाइजेशन सही रहता है। तो आप बच्चे को टमी टाइम देना स्टार्ट कर दीजिए, इससे भी बच्चे का डाइजेशन सही रहता है और बच्चा समय से पॉटी करता रहता है। तब भी पॉटी ना करे बच्चा तीन दिन तक, तो फिर आप क्या करें कि हींग लें। हींग तो हो गई आपकी किचन में, इसमें थोड़ा सा पानी मिला लेना है, उसको पेस्ट जैसा बना लेना है गीला, और बच्चे के नाभि के चारों तरफ आपको उस हींग के पेस्ट को लगा देना है। आप देखेंगे कुछ टाइम बाद ही बच्चा गैस पास करना स्टार्ट कर देगा और हो सकता है एक घंटे दो घंटे बाद बच्चा पॉटी भी कर ले। इसके बाद दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, जैसे कि कॉटन की एक बत्ती टाइप की बना लेनी है। जैसे कि आप मंदिर में दीपक जलाते हो ना और ऐसे लंबी वाली वो बत्ती बनाते हो ना मंदिर के लिए, वो आपको बना लेनी है। उसको आपको कोकोनट ऑयल में डिप करना है। कोकोनट ऑयल खाने के काम भी आता है, लगाने के काम भी आता है। तो आप कोकोनट ऑयल में उस बत्ती को डिप कर लीजिए और बच्चे का जो पॉटी का रास्ता है उसमें थोड़ा सा इंसर्ट कर दीजिए अंदर साइड को। तो इससे भी क्या होता है कि बच्चा आसानी से पॉटी कर लेता है। ये थोड़ा सा टफ है लेकिन हो जाता है, इससे बच्चे को कोई दिक्कत भी नहीं होती है, कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। तो आप ये टिप्स भी अपना सकते हैं, इससे हंड्रेड परसेंट बच्चे पॉटी कर लेते हैं। ये टिप्स अपनाने के बाद भी बच्चा पॉटी नहीं कर रहा है, आठ दिन बीत चुके हैं, तो फिर आप डॉक्टर से मिलें। डॉक्टर एक ऐसी मेडिसिन देते हैं, बुलेट जैसी होती है वो, उसको आपको अंदर इंसर्ट करना पड़ता है सेम पॉटी के रास्ते में, फिर बच्चा इंस्टेंटली पॉटी कर लेता है। तो ये भी एक तरीका है, वो आप डॉक्टर से सलाह लेके वो मेडिसिन ले सकती हैं, ऐसे आपको नहीं लेनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपकी वीडियो? I hope काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। तो इस वीडियो को एक लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को एंड अपने फ्रेंड्स फैमिली में भी शेयर करें। शायद उनके बच्चे ने भी कई दिन से पॉटी ना की हो तो उनको भी हेल्प मिल जाएगी। तो मिलती हूँ आप सबसे अगले वीडियो में। Bye bye, thank you.